Hi friends, welcome to studies with joy. So आज मैं फिर आया हूँ आपके पास एक नई वीडियो के साथ जो है reflection of light part two. हमने इसका पार्ट वन देखा था जिसमें हमने बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बातें की थी। अगर आपने वो नहीं देखा है और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ पार्ट वन की, तो आप ज़रूर उसे जाके पहले वो देखिए, उसके बाद इसे देखिए ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग में आसानी हो। क्योंकि मैंने कॉन्सेप्ट से स्टार्ट किया था, बहुत बेसिक से भी स्टार्ट किया था और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक से स्टार्ट किया था। सो आप वो ज़रूर देखिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन बटन बटन दबाना भी मत भूलिएगा। तो आज अब हम लोग शुरू करते हैं reflection of light के पार्ट टू के साथ। हमने बहुत कुछ सीख लिया था। हमने पहले सीखा था कि लाइट कैसे होती है, फिर हमने incident ray, reflection ray, incident angle, reflection angle, normal, इन सब के बारे में भी सीखा था। फिर हमने मिरर के बारे में सीखा था। मिरर कितने दो टाइप्स के होते हैं। पहला होता है प्लेन मिरर। हमने प्लेन मिरर के बारे में बहुत कुछ सीख सीखा था पहले वाले वीडियो में। अब हम इस वीडियो में स्फेरिकल मिरर्स के साथ स्टार्ट कर रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, प्लेन मिरर वो मिरर थे जो हम लोग हमारे घर में डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। वो एकदम प्लेन होते हैं और एकदम स्ट्रेट, एकदम प्रॉपर होते हैं, जिनमें कोई इफेक्ट नहीं होता। लेकिन स्फेरिकल मिरर्स वो होते हैं जो हमें बहुत जगहों पर दे, देखने को मिलते हैं, जस्ट लाइक लाफिंग चैम्बर, अलग अलग जगह पे ऐसे होते हैं ना मिरर रूम, जहाँ पर आप अपने आप को देखोगे तो आप अपने आप को अपना सर जाड़ा हो जाएगा, आप जाड़े दिखोगे, कभी पतले दिखोगे। सो ये सब ये सब क्यों होता है? क्योंकि ये मिरर्स ना स्ट्रेट नहीं होते, इन्हें थोड़ा कर्व्ड होते हैं। हाँ, ये मिरर स्फेरिकल या स्फेरिकल मतलब आपको समझ में ही आता होगा, स्पीयर से रिलेटेड होते हैं, मतलब स्पीयर की जो शेप है उसमें। तो हम लोग उसके बारे में समझेंगे। और तो अभी के लिए आप इतना मैं बता रहा था कि लाफिंग चैम्बर यानी कि बहुत फेयर में, मेले में ऐसे बहुत सारे मिरर्स होते हैं जहाँ पर अपने अपने आप को चेहरा बड़ा या फिर चेहरा छोटा ऐसा देख सकते हो। तो ये सब क्यों होता है? वो मिरर की ऐसी पोजीशन होती है जिसकी वजह से रिफ्लेक्शन वो सब होता है, उसके वजह से हम लोग ऐसा कर पाते हैं। ओके, और इस तरह हो कर सकते हैं। तो अभी चलिए स्फेरिकल मिरर्स के बारे में थोड़ा और जानने की कोशिश करते हैं। These mirrors are different from the mirrors we have at home. They are curved. The uh, images formed by curved mirrors are different from those formed by plane mirrors. Because of this, we do not see the familiar images in these mirrors. The rear view mirrors in cars, which enable drivers to see the vehicles coming from behind, are curved mirrors. So अभी ये हम लोग बताते हैं कि ये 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 मिरर्स वो नहीं जो हम हमारे घर में यूज़ करते हैं, ये कर्व्ड मिरर्स होते हैं। हाँ, ओके। तो आप अपने घर में देखा होगा बहुत सारी स्टील की जो चीज़ें होती है, आपने देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा, उसमें थोड़ा कुछ स्टील की चीज़ों जो कर्व होती है उसमें भी आप अपने आप को देखो तो आपका चेहरा बड़ा ऐसा ऐसा दिखता है। सो वो भी इस टाइप का है क्योंकि वो कर्व्ड होते हैं ना। और जो कार्स में जो मिरर्स होते हैं वो भी कर्व्ड स्फेरिकल मिरर्स होते हैं क्योंकि ताकि वो पीछे का देख सके ना, पीछे कौन सी गाड़ी आ रही है। So they are also example of spherical mirrors. So spherical mirrors तो बहुत मज़ेदार होते हैं। As my my point of view, आपको भी मज़ेदार लगता होगा ना। ओके, थोड़ा और जानते हैं इनके बारे में। Generally, spherical mirrors are parts of a hollow glass sphere like a, like the part B in the figure. So देखो यहाँ पर एक स्फीयर है, the uh, A, the figure A is a sphere and uh, figure B वो जो शेडेड पार्ट है फिगर ए का वो वो उसे अलग कर दिया गया है, वो फिगर बी है। सो ये एक पूरे स्फीयर में से एक छोटा सा कर्व्ड पार्ट है, वो उसे निकाल कर इस तरह बनाया जाता है एक spherical mirror. Okay, the inner or outer surface of this part is coated with a shiny substance to produce a spherical mirror. So एक shiny substance से कोट किया जाता है उसे। Reflection of light takes place either from its outer or inner surface. Thus there are two types of spherical mirrors as described. Okay, so अब यहाँ पर हम लोग को स्फेरिकल मिरर्स के भी और दो टाइप्स देखने को मिलने वाले हैं, वो उनके बारे में चले जानते हैं। पहला टाइप है कॉन्केव मिरर। अब कॉन्केव मिरर है और दूसरा है कॉन्वेक्स मिरर, इनके बारे में हम लोग जानते हैं। Okay, so if the inner surface of the spherical mirror is the reflecting surface then it is called a concave mirror. मैं आपको फिगर के साथ बताता हूँ, पहले हम लोग रीड करके समझने की कोशिश करते हैं। If the outer surface of the spherical mirror is reflecting surface then it is called a convex mirror. तो इसमें ये पूरे दोनों की डेफिनेशन में सिर्फ एक ही चेंज है कि वहाँ पर इनर सरफेस है, यहाँ पर आउटर सरफेस है। तो ये बोलना क्या चाहता है हमें, जो हमने एक स्पीयर है, हमने एक स्पीयर लिया, अब एक बॉल भी ले सकते हो। बॉल का वो जो शेडेड पार्ट था, ये जो शेडेड पार्ट है इस फिगर में, उसे कट किया और वो बाहर ले लिया, उतना पार्ट हो गया। उसमें वहाँ पर जहाँ पर बी लिखा है वो उसका इनर है, और जहाँ पर वो ब्लैक कलर है बी फिगर में वो उसका आउटर सरफेस है। सो अब उसी के बारे में हम लोग जानते हैं यहाँ पर। तो जो इनर सरफेस है अगर वो वहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है तो वो एक कॉन्केव मिरर है, जैसे कि डेफिनेशन में दिया गया है। If the inner surface of the spherical mirror is the reflecting surface then is then it is called a concave mirror.
और अगर जो आउटर सरफेस है वहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट होके जा रही है तो उसे कॉन्वेक्स मिरर में बोला जाएगा। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है, if the outer surface of the spherical mirror is the reflecting surface then it is called a convex mirror. जैसे कि यहाँ पर मैंने दिया है कॉन्वेक्स मिरर के जो डायग्राम है, अब उसमें देखिए कि हार्ड सरफेस अंदर है लेकिन जो आउटर सरफेस है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। सो इसे इतना ही डिफरेंस है इनमें। ओके, अब हम लोग ये जो स्पीयर था, हमने ये स्पीयर पढ़ा, ये स्फेरिकल मिरर्स में, स्फेरिकल मिरर्स में काम आता है। अब इस इन स्फेरिकल मिरर्स से रिलेटेड कुछ टर्म्स होते हैं, उनके बारे में जानते हैं, which is very very important. यहाँ पर एक डायग्राम है, ये एक स्पीयर है, आप देख सकते होंगे। ओके, अभी स्पीयर यानी कि एक स्फेरिकल मिरर, इसका अब ये जो हमने एक सर्कल ड्रॉ किया है उसमें आ, पहले हमने एक सर्कल ड्रॉ कर लिया है इसके लिए, उसके बाद हमने जो इसका सेंटर है ना उससे एक डायमीटर बना दिया और वो सेंटर को हमने पॉइंट दिया है सी। यह C is centre of curvature. उसके बाद हमने यहाँ पर सी से पी, पी क्या होता है, ये जो सर्कल का जो सरफेस है उसका मिड पॉइंट या फिर the centre of the mirror surface is called उसका pole, that is P is pole of the mirror. तो सी और पी को ज्वाइन कर दिया, वो हो गया रेडियस ऑफ द कर्वेचर। अब सी और पी का जो मिड पॉइंट है उसे हमने एफ नाम दिया, which is, which is again principal focus. ऐसा, और पी से जो एम है वो पूरी लाइन प्रिंसिपल फोकस है, क्योंकि the diameter drawn passing through the centre of the curvature and the focus is principal focus, not principal focus, it is principal axis, sorry. और इस तरह हमने बताया। सो, चलिए यहाँ पर थोड़ा फिर से अंडरस्टैंड करते हैं एक एक करके इन सब टर्म्स को। Terms related to spherical mirrors. First is pole. Pole, the center of the mirror surface is called its pole. P is the pole of the mirror in figure. So the center of the mirror surface, जो मिरर का, मिरर का सेंटर नहीं बोल रहे हम लोग, मिरर का जो साइड का सरफेस होता है उसका सेंटर को हम लोग बोलेंगे पोल ऑफ द मिरर। ये स्फेरिकल इस तरह का ये बहुत बार एग्जाम्स में भी आपको ऐसे डायग्राम ड्रॉ करने को आएगा या फिर ये टर्म्स एक्सप्लेन करने को आएगा, तो इसे अच्छे से समझिए। अगर आपको समझ में नहीं आता आप मुझे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन डाल सकते हैं, मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। Centre of curvature. So what is center of curvature? The center of the sphere of which the mirror is a part. So वो जो स्पीयर है, अ, हमने एक पूरा स्पीयर है उस जिसका एक पार्ट है एक मिरर, जैसे कि हमने देखा था उसमें से काट के लिया जाता है। तो centre of the sphere of which the mirror is a part is called the centre of curvature of the mirror. C is the centre of the curvature of the mirror in the figure. Radius of curvature.
So the radius of the sphere of which the mirror is a part is called the radius of curvature of the mirror. So ये तो आपको मैंने अभी समझाया ही था। The length CP और CA in the figure is the radius of curvature. Okay, अब और भी कुछ टर्म्स है उनके बारे में जानते हैं। Principal axis, The straight line passing through the pole and center of curvature of the mirror is called its principal axis. PM is the principal axis of the mirror in the figure. So what is principal axis? एक स्ट्रेट लाइन जो पास कर रही है पोल यानी कि P वहाँ तक और सेंटर से भी पास कर रही है सेंटर ऑफ कर्वेचर से, तो फिर उसे बोला जाएगा principal axis. It's like a diameter only. PM यहाँ पर प्रिंसिपल एक्सिस है। Principal focus, incident rays which are parallel to the principal axis of a concave mirror. Okay, so जो, uh, इंसिडेंट रेज है वो पैरेलल है, uh, प्रिंसिपल एक्सिस को of a concave mirror after reflection from the mirror meet at a particular point in front of the mirror on the principal axis. Okay, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि प्रिंसिपल फोकस क्या होता है। सो, ये प्रिंसिपल फोकस के लिए ना दो अलग-अलग डेफिनेशन है, एक कॉन्केव मिरर के लिए अलग है और कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी अलग होता है प्रिंसिपल फोकस। सो जो इंसिडेंस रे है जो पैरेलल होती है प्रिंसिपल एक्सिस को, ओके, याद रखना, ऑफ अ कॉन्केव मिरर, हाँ, तो उसके रि-, अ, वो इंसिडेंट रे का आफ्टर रिफ्लेक्शन में वो रिफ्लेक्ट होने के बाद जब रिफ्लेक्ट होती है फ्रॉम द मिरर, वो एक पर्टिकुलर पॉइंट पे होती है, वो पैरेलल थी तो वो एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आ जाती है प्रिंसिपल एक्सिस पे। जो, जो point, this point F is called the principal focus of the concave mirror. तो जिस पॉइंट पे वो आती है रिफ्लेक्ट होके जो रे, अ, प्रिंसिपल एक्सिस पे, उसे हम बोलेंगे principal focus, okay, of a concave mirror. This was. अब हम लोग कॉन्वेक्स मिरर के बारे में। In the case of a convex mirror, incident rays parallel to the principal axis after reflection appear to come from a particular point behind the mirror lying along the principal axis. This point is called the principal focus of the convex mirror. So I will make you understand this also. So क्या बोलना चाहता है कि, अ, कॉन्वेक्स मिरर के केस में कि इंसिडेंट रेज जो पैरेलल होती है प्रिंसिपल एक्सिस से, आ, वो आफ्टर मतलब रिफ्लेक्शन होने के बाद, रिफ्लेक्ट होने के बाद वो, अ, they appear to come from a particular point behind the mirror. So एक, अ, पर्टिकुलर पॉइंट से बिहाइंड द मिरर, हाँ, lying along the principal, uh, axis, and this point is called the, ये बिहाइंड द मिरर, इसमें थोड़ा डिफरेंस है।
सो वो बिहाइंड द मिरर से आते हैं और एक पॉइंट पे आते हैं जहाँ पर प्रिंसिपल एक्सिस पे एक पॉइंट पे आते हैं और उसे हम बोलेंगे principal focus of the convex mirror. Focal length, the distance F, small F, हाँ स्मॉल एफ है, between the pole and the principal focus. तो जो एफ और पी के बीच में जो डिस्टेंस उसे हम बोलेंगे focal length. This distance is half of the radius of curvature of the mirror. So C और पी के जो बीच में डिफरेंस है, जो डिस्टेंस है, उसका हाफ है द फोकल लेंथ। सो ये थे terms related to the spherical mirrors. अगर आपको इनमें से कुछ भी uh, समझ में नहीं आया तो please tell me in comment section, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके टेंथ स्टैंडर्ड के लिए भी हो गए। सो हम लोग को बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग सीखेंगे कि एक रे डायग्राम कैसे ड्रॉ करना है। उसके कुछ रूल्स होते हैं, हम लोग वो जानने की कोशिश करेंगे और समझने के भी। So while drawing a ray diagram we have to follow two rules out of the three, मतलब तीन में से कोई भी दो रूल फॉलो करके हमको रे डायग्राम बनाना है। ओके, मतलब चलिए मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा और डायग्राम्स भी दिखाऊंगा। So rule 1, if an incident ray is parallel to the principal axis, then the reflected ray passes through the principal focus. So क्या बोलना चाहता है, अगर आप जो इंसिडेंट रे है वो प्रिंसिपल एक्सिस है उससे पैरेलल है और फिर वो जो रिफ्लेक्टेड रे है वो प्रिंसिपल एक्सिस पे एक पॉइंट पे यानी कि प्रिंसिपल फोकस से पास करके जा रही है, तो वो रूल वन को बिलोंग करेगा वो रे डायग्राम। रूल टू क्या बोलते हैं वो देखते हैं। If an incident ray passes through the principal focus of the mirror, the reflected ray is parallel to the principal axis, exactly opposite to that of rule 1. This is okay. So rule 1 में क्या था कि इंसिडेंट रे पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस को और रिफ्लेक्टेड रे प्रिंसिपल फोकस से गुजर रहा है वो पॉइंट से। अब उसमें रूल टू में क्या हो रहा है, इंसिडेंट रे प्रिंसिपल फोकस से गुजर रही है और रिफ्लेक्टेड रे प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल हो चुका है, तो वो रूल टू को बिलोंग करेगा। सो रूल वन और रूल टू का डिफरेंस याद रखिएगा। Rule 3, if an incident ray passes through the center of curvature of the mirror, the reflected ray traces the some, some same path back. ये बहुत ही अलग ही रूल है, डिफरेंट है। क्या बोलता है कि एक इंसिडेंट रे जो सेंटर ऑफ द कर्वेचर होता है सी, उससे पास करती है और, और उसके बाद जो रिफ्लेक्टेड रे होती है वो भी वहीं से उल्टे ही वापस उसी रे से जाती है, वही रास्ते से। सो उसे हम लोग बोलेंगे वो रूल थ्री को बिलोंग करता है। So while drawing a ray diagram, you have to follow any two of these three.
हम लोग डायग्राम्स देखते रहिए है तीनों रूल के हिसाब से रे डायग्राम्स। इस तरह आपको ड्रॉ करना होता है। आपको पहले एक कर्व ड्रॉ करना है क्योंकि हम लोग को सिर्फ एक पार्ट लेना है स्फीयर का। उसके बाद आपको ड्रॉ करना होगा वो जो उसका आपने कर्व ड्रॉ करने के लिए राउंडर यूज़ किया होगा, वो राउंडर जिस पॉइंट पे रखा था उससे एक लाइन सीधी ड्रॉ कर देनी है, वो होगा आपका प्रिंसिपल एक्सिस। और जिस जो मिडल पॉइंट है उस लाइन का उसे आपको सी देना है, that is centre of curvature. Okay, और उसके बाद आपको एफ को मार्क करना है सी और पी के बीच में। सी और पी का जो हाफ होगा उस पर एफ को मार्क कर देना। और उसके बाद आपको एज पर की रूल वन, तो आपको इंसिडेंट रे ऐसी ड्रॉ करनी है जो पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस को और रिफ्लेक्ट हो रही है और मीट कर रही है एफ पे, जैसे रूल वन में मैंने मेंशन किया फिगर में। फिर रूल टू में क्या कि इंसिडेंट रे को आपको ऐसे ड्रॉ करने की वो प्रिंसिपल फोकस से गुजर कर रिफ्लेक्टेड रे प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल है। देखा आपने। अब रूल थ्री देखिए कि आपको इस तरह ड्रॉ करना होगा कि वो यहाँ पर incident ray centre of curvature से गुजर कर जा रही है और वापस जो रिफ्लेक्टेड रे वो उसी से जा रही है। आपको एरोस दिखाना है must in ray diagrams. Okay, ray diagrams को मैं एरो दिखाना मस्ट है। इंसिडेंट रे में भी एरो दिखाना मस्ट है और रिफ्लेक्टेड रे में भी। और जो रूल थ्री में उसमें तो इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे दोनों को आमने और सामने एरो दिखाना है आपको। तो ये सब आपको याद रखना होगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी पे बेस आपको क्वेश्चंस भी आएंगे, रे डायग्राम ड्रॉ करने को भी आएगा आपको एग्जामिनेशंस में। So please practice this things and if any problems please ask me in comment section. I will surely try to clear it. Thanks for watching. अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हम पार्ट थ्री में और भी आगे का जो पार्ट बाकी रहता है इस चैप्टर का वो कवर अप करने की कोशिश करेंगे और इसे और इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश करेंगे। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।